किसी भी छेतर में सवल होने के लिए पूर्णतया समर्पित होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है आपको कौन सा विशय अच्छा लगता है, कौन सा अच्छा नहीं लगता है यहाइ सब माईने नहीं रखता है माईने यह रखता है कि हम सची स्रद्धा के साथ पूर्णत्या समर्पन के साथ उस कार्य को करते हैं और आगे चलकर अपना लक्ष प्राप्त करते हैं किसी कार्य के परती समर्पन का अर्थी यह है कि आपको उस काम के अलावा और किसी चीज का ध्यान ही नहीं है इसका आर्थ यह है कि आप उस कार्य करने में उस काम को करने में खुद को इतना अर्पित कर चुके हैं कि जब तक वह कार्य समाप्त ना हो जाए तब तक आप उसे पूरा करने में लगे ही रहेंगे इस संदर्म में रिशी धोम्य और उसके शिश्य अरूनी की कथा आती है एक बार बहुत ही जादा बरसात हुई, आसपास में खेत थे जहां पर अनाज और कंद मूल उगाया जाता था, रिशी धोम्य को चिंता हुई, कि कहीं बारिश के वेग से और उस पानी की वेग से जो वराह अथात नाले हैं, वो ना तूड जाएं, और सारा का सारा पानी कहीं आश्रम में आगुस चाएं, जिससे की सारी फसल और कंद मूल खराब हो सकते थे, रिशी धोम्य ने अरूनी को आग्या दी, कि शिष्च जाओ और जाकर देख क्याओ कहीं कोई वराह अथा नाला तूटा तो नहीं है, आरूनी कोई कुशागर बुद्धी शिष्च तो नह देखा कि एक नाला तूटा हुआ है और पानी पूरे वेग के साथ खेतों में गुस्ता चला जा रहा है, उसने वो वरा ठीक करने की कोशिश की, लेकिन जितनी मिट्टी डालता, सारी की सारी मिट्टी पानी के वेग के साथ बह जाती थी, अरूनीन सोचा अब क्या किया जा तब उसे एक उपाय सुझा, वह स्वैम ही मेड पर लेट गया, अब मेड पर लेटने के बाद पानी के निकलने का तो सवाल ही नहीं उठता था, और वह वहीं पर लेटा रहा, जब बहुत देर तक आरूनी आश्रम में नहीं आया, तो गुरू जी को चिंता हुई, उन्हों अरूनी ने कुछ और शिशों के साथ लेकर खेत में जाने का निश्चे किया, वहाँ पर जाकर रिशी धोम में ने आवाज लगाई कि अरूनी पुत्र तुम कहा हूँ, तब कहीं से एक आवाज आई कि गुरू जी मैं यहां लेटा हुआ हूँ, और तब भी अरूनी वहां तब अरूनी ने सारे हालाद बताए, गुरू जीने अरूनी को उठने की आग्या दी और गद गद होकर अपने सीने से लगा दिया, गुरू और शिश्य, दोनों की आँखों से अश्रुधारा बै निकली, यही होती है सची श्रद्धा, यही होती है सची निस्था, यही हो झाल